नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको कराऊंगा इंग्लिस एल्फबेटिक सीरीज से रेक्टिट कोश्चन तो वीडियो को पूरा देखेगा आपको टॉपिक अच्छे से समझ में आएगा तो दोस्तों मुझे एक सीरीज दी हुई है तो हम को दियान से पढ़ेंगे और मैं आज आपको ट्रेक्ट बढ़ाऊंगा कि मैं कम से कम ताइम में कैसे को कर सकता हूं पहला कोशन अब देखे मुझे ये पांच वर्ड दिये गए हैं कहता है हर एक वर्ड में जो भी मेरा सेकंड अल्फाबेट है अब देखे जैसे इसमें आर इसमें यू इसमें ए इसमें ओ और इसमें आई हर एक वर्ड में जो भी मेरा दूसरा अल्फाबेट है क्या कहता है, change to the previous alphabet उसको बतलना है उससे पहले वाले alphabet से in the English alphabetical order अंग्रेची वनमाला के नुसार ठीक है जी, तो इसका मतलब क्या है कि जैसे पहले word में second letter क्या है R, तो इंग्लिस alphabet का सब अंग्रेची वनमाला का मतलब R से पहले क्या आता है अब लेखे, R से पहले क्या आता है R से पहले क्या आता है, Q तो मैं उसके उपर लिख रहा हूँ R से पहले आता है, Q S, E, U से पहले क्या आता है, U से पहले आता है, T फिर A से पहले क्या आता है, तो A से पहले क्या होगा, जी Z फिर से ओंग से पहले क्या आते है जी ? in और से ही ऐंग से पहले क्या आते है जी ? तो पर इस बिंग में कि जो भी सबंचिप kami गमदमाना में से पहले बाले लै्टर से हमने बदल देना है तो मैंने यह बदल दिया कि वीच वाले एक्ट को उपर लिख दिया है ठीक है जी, लेन उसके बाद क्या बोलता है How many words thus formed have more than one vowel तो मैंने सिर्फ सेकिंड अलफाबेट को बदलने को बोला था उससे पहले वाले अलफाबेट से अंगरी जी बनमालगा नुसा एक से ज्यादा vowel है वाल का मतलब स्वर यानि की A,E,I,U,U एक से ज्यादा देखिए अब यह वर्ड बन किया A,Q,M इसमें एक ही वाल है उसमें एक से ज्यादा बोल है M,T,D में कोई भी वाल नहीं है C,Z,D में भी कोई भी वाल नहीं है D,N,M में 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 भी कोई بिल नहीं है और F,G में भी कोई भाल नहीं है तो,after-change करने के भाद कोई भी word ऐसा नहीं है जिसमें एक से ज्यादा भाल हूँ तो, जो मेरा first question है तो, मेरे first question का answer मेरा क्या आ गया है जी –None N,O,N,E,None मतलब, कोई नही, कोई भी अंसर नहीं आ रहा है ठीक है जी तो यह था मेरा first question तो ऐसे ही वो question को बोलेगा question को आप फटा-फट पढ़ेंगे जी फटा-फट question को पढ़ने के बाद आपको जो भी उसमें बोला है वो आप जल्दी से इसमें change कर लेंगे और change करने के बाद फिर आप क्या करेंगे अब जो आपने नया change किया है जैसे मैंने भी आपको यहां पर करके लिखाया तो उसके हिसाब से अपना answer बताएंगे तो यह था मेरा first question आप आते है second question पर अब second question देखिए if in each of the word अगर हर एक word में all the alphabet are arranged in the English alphabetical order जैसे यह वर्ड है अब कहता है इसमें इन टीनों को अंग्रीजी वनमाला के हिसाब से बदलना है कि पहले क्या आता है फिर फिर जी आता है तो उसके सब begin with a vowel और ऐसा करने के बाद कितने जो वर्ड है वो वावल यानि स्टर्स से start होंगे तो यानि कि मैं पूरा भी लिखने की जुरूत नहीं है इतना time लेगा जुरूत नहीं है अब इसमें पहले यह आ रहेगा फिर उसके एम फिर आ तो मतलब सबसे पहले आने वाला है इसमें कर के सबसे रहेड़ले के सबसे यह आईगा जी अगर अग्रीजिफिंद मौला में सबसे पहले की आए už इसमें और मैंने अगला दूसरा और तीसरा पलेविं से स्ट नहीं गिया है तो मैं रहेगा है जो लेक्टर है वो मैंने टिक कर दिया है तो देखें यह वोल है जी दी वोल नहीं होता एक यह वोल है दो दी भी वोल नहीं होता तो यह दो इसमें यह आगया तो यह जो दो वर्ड होंगे जिसमें वोल पहले आएगा तो second question का मेरा answer क्या आगया जी टू ठीक है जी ऐसे दो वर्ड होंगे इसमें क्या बन जाएगा इसमें आपका बन जाएगा ए एम और आर यह मैं आपको knowledge के लिए बता रहा हूं ठीक है जी और इसमें क्या बन जाएगा जी A C और D तो यह वो दो वर्ड होंगे जिसमें वोल पहले आएगा तो दूसरे question क अंसर आ रहा है मेरा जी टू ठीक है जी डन तो ऐसे ही आपको मनदब पूरा लिखने ही जरूत नहीं है आप फटा-फट question को पढ़ेंगे और question को पढ़ने के बाद आप जल्दी से कैसे आप उस question का answer कर सकते हैं वो आप जल्दी से अपना दिमाग चला करके उसका answer बता दे फिर थर्ड question के आते हैं अब देखें थर्ड question में क्या बोलता है how many letters are there in the English alphabetical series between अब देखें कहता है इंगरी जी वन्माला में मुझे क्या करना है बताना है कितने अक्सर उसके बीच में किसमें third letter of the second word from the left समझे लेक्ट मतलब बाएं से बायं से second word पहला और दूसरा जो वड़ है उसका third letter तीसरा अक्सर तो बाएं से दूसरे वड़ का तीसरा अक्सर क्या है जी अटन इतना समझ में है और उसके बाद क्या बोलता है यह मेंगे और उसके बाद और क्या बोलता है second letter of the second word from the right दाहें से ठीक है जी, right से second word second word का second letter that is O ठीक है जी, तो उसने क्या बोला उसने बोला कि left side से दूसरे word का जो तीसरे letter है वो आया D और right side से दूसरे word का जो दूसरे letter है वो O तो D और O के बीच में अंगरेजी वर्णमाला में इनके बीच में कितने alphabet आते हैं अब देखिए, मतलब ये पूछ रहा है कि D से लेकर O के बीच में कितने letter आएंगे, ठीक है जी तो D से लेकर कि O के बीच में आप गिन सकते हैं अगर मुझे इसकी value आता है कि D आता है O के बीच में आते हैं तो मतलब आप क्या करेंगे आप question को अराम से पढ़ेंगे अगर आपको question समझ में आ गया तो फिर उसके बाद आप फटा फट उसका answer बता सकते हैं मेरेको पूरा लिखने की भी जरूवत नहीं है ठीक है जी, next dictionary के अंतर देखूं from left to right तो which of the following will be the fourth from the left अब देखिए अगर आपको dictionary देखनी आती है dictionary में क्या होता है A से लेके Z तक मेरेको words यह होता है तो देखिए मेरेको ऐसे ही पता लग रहा है अगर मैं इसको dictionary में देखूं तो सबसे पहले मेरेको यह मिलेगा जी यह वाला, फिर उसकेबाद दूसरे नंबर पे यह वाला word वड वी लेगा जी तीसरे नंबर यह मिलेगा जी फिर चॉत्यह वाला मिलेगा जी तो उसमें आपक होता ही वो क्या आगया जी मेरा अंसर आगया एफ आई जी तो नीचे चार आप्शिंस में से मैं एफ आई जी बेटिक कर दूंगा कि अगर मैं इनको डिक्षिन भी देखूँ तो चौते नंबर पर वाएं गिनाज जी तो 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 दोस्तों यह था मेरा अच्छे टॉपिक इंग्लिस अपने कुछ नहीं करना है अपने कुश्चन को ध्यान से पढ़ना है उसको समझना है और अगर आपको कुश्चन समझ में आ गया तो आप जल्दी से उसका अंसर निकाल सकते हैं तो यह वीडियो अगर आपको अच्छा रगा तो इसे आप लाइक कमेंट और शेयर कीजीग और यह वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद